Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। Gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, मफरल में अप्लाई कर सकते हैं। इसे आप बेबी blanket में भी डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से इस तरह से दिखता है और बैक साइड से इस तरह से दिखता है। तो इसे आप उस प्रोजेक्ट में भी डाल सकते हैं जो डबल साइडेड होते हैं। तो इसको बनाने के लिए जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो पाँच के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा होंगे। और ये जो design है टोटल सिक्स रॉ का design है। तो मैंने यहाँ पर सैंतीस फंदे लिए हैं, पैंतीस फंदे फाइव के मल्टीपल से लिए हैं, दो फंदे एस स्टिच के होंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। First row right side S stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा। तो देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे सीधे बुने, टू फोर, एक फंदा उल्टा, ये पांच फंदों का पैटर्न है, दो चार पाँच। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा, फिर से चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा। यहाँ तक हमने सात पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में एस स्टिच है, एस स्टिच सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है wrong side, S stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, तीन फंदे उल्टे, टू, थ्री। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, one, two, three, as stitch सीधा बुन लेंगे। थर्ड रो है और राइट साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, तीन फंदे उल्टे, टू, थ्री। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, एज स्टिच सीधा बना लेंगे। Fourth row wrong side, as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर, एक फंदा उल्टा। यहाँ पर हमने चार फंदे सीधे बुने, टू, फोर, एक फंदा उल्टा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, चार फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर, एक फंदा उल्टा, एज स्टिच सीधा बुन लेंगे। पांचवी रो है और राइट साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे और इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। एज स्टिच सीधा बुन लेंगे। छठी रो है और रॉन्ग साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे और इस रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। एज स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। तो देखिए सिक्स रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी one two six row repeat करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.